सुषान के निधन को एक महिना पूरा हो गया है ऐसे में अभी भी कोई भी विश्रास नहीं कर पा रहा कि वो हमारे बीच में नहीं है भोजपुरे सुपर स्टार खेसारीलाल यादव ने एक बहुत बड़ी बात कही है क्या कहना है उनका मैं ही न कुमावत आपको फिल्मेंडो को बताऊंगी खेसारीलाल यादव का कहना है कि काश सुषान के पिता उनके साथ होते तो सुषान आज हमारे बीच में होता उनको लगता है कि माबाब जो है वो एकदम नर्मल छाओं की तरह होते हैं और बच्चों का ध्यान रखते हैं काश उनके पिता उनके साथ मुंबई में होते उनके पिता गए इंचुप्यू भी आया था जहां उन्होंने इस बात का जिक्र किया था कि मैं चाहता था लेकि मैं बहुत जल्दी वापस आ जाता था क्योंकि सुषान अपने काम में काफी बीजी रहता था और मुझे मुंबई की चकाचौन वैसे भी जादा पसंद नहीं है इसके अलावा खेचारी ने ये भी बात कही है कि वो प्रकाश जहा के साथ मीटिंग करेंगे और उनसे इस बात की दरखास करेंगे कि वो सुषान की जिन्दिगी पर एक फिल्म बनाएं और उसमें वो बिना पैसे पतलब मुफ्त में काम करने के लिए तयार है इसके लिए वो कुछ भी चार नहीं करेंगे हाला कि उनको लगता है कि भले ही सुषान बिहार से रहे हो लेकिन उन पर जो फिल्म बने वो भोजपूरी में नहीं हिंदी में बनने चाहिए जिससे जादा से जादा लोग देख सके क्योंकि हिंदी हमारी मात्रभाशा है तो इस तरह की बात खिसारी लाल यादब ने की है आज तक खुदी एक इंटरव्यू में जहां उन्होंने ये कहा है कि काश अगर सुषान के पिता उनके साथ होते तो सुषान इस तरह का कदब नहीं उठाते उनके घर का कोई सदस्य यानि उनके पास होता उनको संभाल रहा होता उनका ध्यान रख रहा होता तो इस सुषान के साथ शायद ये नौबत नहीं आती तो इस तरह से उन्होंने एक महिना पूरा होने पर दुख भी व्यक्त किया है और इस तरह की बहुत सारी बातू को रखा है जिसमें वो चाहते हैं कि उन्हें पर फिल्म हिंदी में बने और वो उसमें काम करना चाहेंगे और इसके लिए वो प्रकाश्चा के साथ मीटिंग भी करेंगे